हेलो बच्चों, जय हिंद। चलो बच्चों, अगर मैं आपसे पूछूं बच्चों तुम लोग कैसे हो, कहो क्या सर मजाक कर रहे हैं, हैं? एग्जामिनेशन सर पर आ गया है और कहाँ पर कहें कैसे हैं। चलो बच्चों कोई बात नहीं, मेहनत करो, सफलता जरूर मिलेगी बच्चों, ठीक है। लेकिन सिस्टमेटिक ढंग से मेहनत होनी चाहिए बच्चों, काम चोरी नहीं, काम चोरी नहीं। चलो बच्चों, आज मैं 12th का आगे बढ़ा रहा हूँ बच्चों, जो हमारी इंपॉर्टेंट रिएक्शन की सीरीज चल रही है बच्चों, उसी में हम आपको बताएं बच्चों phenol का एक इंडस्ट्रियल प्रोसेस है जो नेमिंग है बच्चों, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। हालांकि बच्चों इसके ncert किताब में ये रिएक्शन तो लिख गई है, लेकिन उसका नाम क-, नहीं लिखा कहीं, कहीं पर भी नहीं लिखा बच्चों ncert में। तो उसे कहते हैं बच्चों Dow's process. Dow process क्या है इसको हम देखेंगे। Dow process use for the formation of phenol, industrial formation of phenol. Phenol का जो औद्योगिक निर्माण होता है बच्चों Dow's process होता है। कभी-कभी क्वेश्चन आता है बच्चों, इससे देखो कितने क्वेश्चन बनेंगे, ध्यान सुनिएगा। ये तो पूछता है बच्चों कि एक मेथड बताए, इंडस्ट्रियल प्रोसेस ऑफ phenol का एक मेथड, औद्योगिक phenol के औद्योगिक निर्माण का एक मेथड बताइए, तो आप Dow's process का इस्तेमाल कर सकते हो बच्चों। या what happen when, क्या होता है जब में पूछता है, और या तो आपसे पूछता है बच्चों कैसे कन्वर्ट करोगे क्लोरोबेंजीन को phenol में, या बच्चों बेंजीन को phenol में। तो ये Dow's process के लिए है बच्चों। ये क्या कहता है जरा देखो, ये कहता है बच्चों इस Dow's process में, इंडस्ट्रियल प्रोसेस से मैं करूंगा क्या, मेरे पास बच्चों क्लोरोबेंजीन है, ये देखो बच्चों ये आपकी है क्लोरोबेंजीन बच्चों। अब इस क्लोरोबेंजीन का जब हम phenol में कन्वर्जन करते हैं बच्चों तो एक मेथड होता है Dow's process. ये देखो बच्चों, अब Dow's process क्या है, इसके लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए बच्चों, NaOH होना चाहिए बच्चों, और वो 10% कंसंट्रेट होना चाहिए, और वेपर फेज में होना चाहिए बच्चों, वाष्प में। और टेम्परेचर प्रेशर बहुत क्रिटिकल होते हैं बच्चों, बहुत ज़्यादा होते हैं। टेम्परेचर हम 350 डिग्री सेंटीग्रेड लिखते हैं बच्चों, ध्यान रहे आपके ncert किताब में हो सकता है बच्चों ये केल्विन में लिखा है, मैं डिग्री सेंटीग्रेड में टेम्परेचर लिख रहा हूँ बच्चों। प्रेशर इसमें बहुत ज़्यादा होता है बच्चों, 200 टू 300 ATM बच्चों, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। और इसमें कॉपर बच्चों ऐसे कैटलिस्ट का काम करता है। तो ये तो है बच्चों आपकी कंडीशन, हम NaOH से रिएक्शन करा रहे हैं, phenol बना रहे हैं।
अब ये कैसे बनता है, अब रिएक्शन कैसे आपके ncert में दी गई है बच्चों, तो क्लोरोबेंजीन से phenol के फॉर्मेशन कैसे करेंगे, Dow's process. Dow's process क्या है बच्चों, जब हम क्लोरोबेंजीन को 10% NaCl solution के साथ हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर और कॉपर कैटलिस्ट की प्रेजेंस में NaOH से रिएक्शन करा जाता है बच्चों, तो आपका बनता है phenol, that is called Dow process. इसी को Dow's process कहते हैं बच्चों। अब पहले मैं वो रिएक्शन लिखूंगा बच्चों, फिर इसके हालांकि बच्चों रिएक्शन आपको लिख के छोड़ दी गई, mechanism आपको नहीं बताएगी, mechanism बच्चों मैं बताऊंगा। देखो बच्चों सबकी mechanism जानने की जरूरत भी नहीं है। जहाँ नेमिंग रिएक्शन हो जाती है बच्चों, इसमें एक इंटरमीडिएट बनेगा जो कि आप नहीं जानते हैं बच्चों, ठीक है, और उसका जिक्र करेंगे। और पहले तो मैं रिएक्शन लिखूंगा, फिर इसका मैं करूंगा बच्चों क्या mechanism. तो चलो मैं रिएक्शन लिखता हूं बच्चों। तो रिएक्शन क्या है Dow's process का बच्चों, रिएक्शन मैं लिखने जा रहा हूं यहाँ पर बच्चों। पहले तो हम लेंगे क्लोरोबेंजीन बच्चों, क्या लेंगे, क्लोरोबेंजीन। तो जब बेंजीन की एक हाइड्रोजन हट जाती है तो उसे कहते हैं बच्चों क्लोरोबेंजीन। और जब हम इसको NaOH से रिएक्शन कराएंगे बच्चों, हाई टेम्परेचर प्रेशर ऊपर लिखा हुआ है बच्चों, कंडीशन ये लिखी गई है, कंडीशन मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि कंडीशन मैंने यहाँ पर लिखा है बच्चों। तो यहाँ चलो मैं लिख देता हूँ, टेम्परेचर बच्चों 200 350 डिग्री सेंटीग्रेड, प्रेशर जो है वो टू टू थ्री हंड्रेड होता है बच्चों, और इसमें कॉपर कैटलिस्ट का काम करता है बच्चों। तो यहाँ पर एक इस प्रकार से प्रोडक्ट बनाया है बच्चों, ध्यान से देखिएगा। अब आप, आप क्या करते हैं ये भी देख लीजिए, और बनाया क्या है ये बनाया है बच्चों, आपके ncert में ये बना गया है। इसे कहते हैं बच्चों सोडियम फेनॉक्साइड, इसे सोडियम फेनॉक्साइड है बच्चों। C six H five O phenoxide ion है बच्चों माइनस, और यहाँ पर सोडियम इससे चिपका हुआ है, तो सोडियम फेनॉक्साइड है बच्चों। अब जैसे ही इसका प्रोटोनेशन या एसिडिफिकेशन कराते हैं बच्चों, किसी एसिड से रिएक्शन करा दो, या इसी को एसिडिफिकेशन कहते हैं बच्चों, या प्रोटोनेशन भी कहते हैं बच्चों, ऐसे भी लिखा हो सकता है, कोई भी एसिड हो सकता है ये। तो देखो अगर मैंने ये लिया तो ये इससे रिएक्शन करके NaCl बच्चों बाहर निकाल देगा और आपका ये प्रोडक्ट डिजायर प्रोडक्ट बनके तैयार है बच्चों। अब ये कैसे हुआ ये mechanism में हम देखेंगे बच्चों। ये आपका बन गया बच्चों phenol, क्या बन गया, phenol. अब बहुत से टीचर या बहुत से बच्चे लोग करते क्या हैं कि ये करते क्या हैं बच्चों, यहाँ से इसको इसके साथ NaCl के रूप में निकाल दिए, OH यहाँ चिपका दिए। हाँ, अब ऐसे करो बच्चों तो को नंबर नहीं मिलेगा। एक्चुअली रिएक्शन ये लिखी गई है, उसको, उसको पागल तक या जो है बीच में फिनॉक्साइड बना के तब बनाया है। हाँ, जब ऐसे करना होता तो डायरेक्ट नहीं बना देता, उसकी कौन सी mechanism होती है, ठीक है। अब इसकी mechanism को देखो बच्चों, इस Dow's process के mechanism पर हम आते हैं बच्चों। mechanism पर ध्यान रहे, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, आपको जाननी चाहिए। पहले पिक्चर में आता है बच्चों क्लोरोबेंजीन। ये देखो ध्यान से देखना बच्चों, ये है आपकी क्लोरोबेंजीन बच्चों। अब इसमें अल्टरनेट डबल बॉन्ड है, एक हाइड्रोजन हट करके वहां पर क्लोरीन आ गई बच्चों। अब पहले पिक्चर में आता है बच्चों NaOH, जो 10% कंसंट्रेट होता है, वेपर फेज में होता है बच्चों, कंडीशन ऊपर लिखी गई है। तो इसका काम क्या है बच्चों, OH माइनस देना। ये देखो OH माइनस दिया। अब इस OH को बच्चों किसी प्रोटॉन की H plus की जरूरत होती है, है, है ना। अब देखो बच्चों यहाँ पर देखो, ध्यान रहे बच्चों, यहाँ हाइड्रोजन भी है। अब ये जो हाइड्रोजन इस कार्बन से लगी है बच्चों, वो हाईली एसिडिक है। क्यों? क्योंकि ये हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव ग्रुप है बच्चों। अब ये क्या करता है कि ये इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचता है, ठीक है। चूंकि माइनस आई इफेक्टिंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। तो जब इलेक्ट्रॉन को इधर आएगा बच्चों, तो इलेक्ट्रॉन मान लेते हैं इस पर गया बच्चों, तो ये H plus के रूप में बाहर निकल जाएगा और ये इससे कंबाइन कर लेगा बच्चों, और कंबाइन करने के बाद क्या बनाएगा बच्चों, ये देखो वाटर बाहर निकल गया। अब जरा देखो बच्चों बना क्या है, चूंकि इलेक्ट्रॉन इस पर आया है बच्चों, तो इस पर आ गया है नेगेटिव चार्ज। ये देखो बच्चों, यहाँ पर हमने इलेक्ट्रॉन को इधर लाया है, चूंकि इलेक्ट्रॉन खींचेगा तभी तो H plus के रूप में बाहर निकलेगा बच्चों। तो यहाँ पर डबल बॉन्ड था ही, इस कार्बन पर आ गया बच्चों नेगेटिव चार्ज, और Cl ये यहाँ पर है बच्चों। अब ये बॉन्ड एज इट रहे, ये बॉन्ड बच्चों एज इट रहे। अब होगा क्या, ये जो इलेक्ट्रॉन है बच्चों, अगर यहाँ पर आता है एक बॉन्ड बनाने की कोशिश करता है बच्चों, तो पांच बॉन्ड तो होगा नहीं, क्लोरीन एक बॉन्ड तोड़ना पड़े। क्लोरीन बच्चों एक अच्छा लिविंग ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन लेकर के बाहर बच्चों, तो क्लोराइड आयन बाहर हो गया। अब इसके और इसके बीच में एक बॉन्ड बन गया बच्चों, ये देखो एक यहाँ पर क्या बनेगा, एक बॉन्ड बनेगा बच्चों। तो यहाँ पर जैसे ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आया बच्चों, ये लेके गायब हो गया, तो ये आपका एक इंटरमीडिएट बनेगा बच्चों। ध्यान सुनिएगा, आपने कभी देखा नहीं होगा, मजेदार है बच्चों। ये बना बच्चों, यहाँ पर कार्बन कार्बन के मध्य ट्रिपल बॉन्ड है बच्चों। ये देखो कार्बन कार्बन के, भाई कार्बन तो चार बॉन्ड बना ही सकता है बच्चों, क्योंकि उसकी चार वैलेंसी होती है। तो देख लो सभी जगह कार्बन है बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो इंटरमीडिएट बना है बच्चों, ये खास हो जाता है, इसी को हम कहते हैं बच्चों बेंजाइन। बेंजाइन ट्रिपल बॉन्ड आया है बच्चों बेंजीन में, इसीलिए आयन जोड़ते हैं, तो इसका नाम क्या होगा, बेंजाइन। ये बच्चों अनस्टेबल होता है, अनस्टेबल होता है।
अनस्टेबल क्यों होता है? बेयर थ्योरी लगाते हैं बच्चों। बेयर थ्योरी के अनुसार वो आगे हम किसी समय बताएं बच्चों, पिक्चर लंबा हो जाएगा। तो ये बे, ये बेयर थ्योरी से ये बॉन्ड बच्चों टेंशन में होता है। अब होता क्या है जरा चेक करना बच्चों। अब इसके बाद ये पिक्चर में आता है बच्चों एक मॉलिक्यूल्स NaOH, फिर से ये NaOH, इसका काम क्या है बच्चों? OH माइनस देना। अब क्या होगा, चूंकि टेंशन में है बच्चों, मान लेते हैं माइनस है, इलेक्ट्रॉन मान लो बच्चों इस पर गया तो इस पर आएगा निगेटिव और इस पर आएगा बच्चों पॉजिटिव। हम बना रहे इस इलेक्ट्रॉन, अब इसको यहाँ पर बच्चों, या आप कहिए चलो मैं इधर कर लेता हूँ, इलेक्ट्रॉन इधर आया बच्चों मान लो, तो इस पर आया नेगेटिव, आप कहीं भी कर सकते हैं बच्चों, और इस पर आया पॉजिटिव। अब इसको है बच्चों पॉजिटिव सेंटर की जरूरत, ये आकर के यहाँ पर जुड़ जाएगा। और ध्यान देखना बच्चों अब क्या बना, यहाँ पर आपका ये बना, चूंकि यहाँ पर ये जुड़ चुका है बच्चों, OH आ गया है। अब ये बॉन्ड टूट चुका है बच्चों, डबल बॉन्ड है, ये बॉन्ड एड इट रहा, चूंकि इलेक्ट्रॉन खींचा है इस पर आया है बच्चों नेगेटिव चार्ज। अब ये एनायन बना है जो अनस्टेबल होगा बच्चों। अब होगा इसमें प्रोटॉन ट्रांसफरिंग बच्चों, प्रोटॉन ट्रांसफरिंग होगा, ट्रांसफरिंग होगा बच्चों। अब ऐसा क्यों है कि यहाँ पर देखो बच्चों OH ग्रुप लगा है और ये यहाँ निगेटिव चार्ज भी है, तो ये बॉन्ड बच्चों हाईली अनस्टेबल होता है। ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींचती है और H प्लस को बाहर करती है। H प्लस कहीं नहीं जाएगा बच्चों, ये देखो H प्लस इस कार्बन से आकर के जुड़ गया, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, प्रोटॉन बाहर निकला और प्रोटॉन को किसी नेगेटिव सेंटर की जरूरत है, यहाँ पर आके जुड़ गया। तो जो इसने यहाँ पर बच्चों H प्लस खोया था इसको फिर मिल जाता है, और मिलने के बाद बच्चों देखो क्या बनाता है, ध्यान देखना बच्चों, यहाँ से है, अब यहाँ पर ये आ गया है बच्चों, O पर आ गया माइनस, और यहाँ से इसको प्रोटॉन मिल गया है बच्चों, यहाँ पर आ गया है आपका फिर H, और ये बॉन्ड एज इट है बच्चों, ये देखो। अब ये फेनॉक्साइड बना, फेनॉक्साइड आयन बना बच्चों, चूंकि यहाँ पर NaOH है तो बच्चों यहाँ पर सोडियम आयन भी है, ये सोडियम आयन आकर के यहीं पर चिपक जाता है बच्चों, और चलो मैं यहीं बना देता हूँ, यहाँ पर सोडियम आयन आ गया बच्चों, ये बन गया अब आपका सोडियम फेनॉक्साइड बच्चों, सोडियम फेनॉक्साइड। ये देखो, ये जो यही बना है यहाँ पर है बच्चों, ये देखो। तो मान लेते हैं आपका ये ए है बच्चों, ये आपका बी है और ये आपका सी है बच्चों। तो हम बी तक पहुंच गए, ये आपका ए था बच्चों, ये आपका क्या हो गया बी। अब आपको कुछ नहीं करना, सोडियम फेनॉक्साइड जब मिला है बच्चों तो इसका प्रोटोनेशन करा दीजिए बच्चों, या एसिडिफिकेशन करा दीजिए, किसी HCl से एसिड से रिएक्शन करा दो बच्चों, या ऐसे भी किताबों में लिखा रहता है। इसे कहते हैं बच्चों एसिडिफिकेशन।
एसिडिफिकेशन या इसी को प्रोटोनेशन भी कहा जाता है बच्चों। तो बस कुछ नहीं करना है, ये बच्चों पॉजिटिव नेगेटिव, यहाँ सोडियम आएगा, इसके साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा बच्चों, NaCl, और ये H यहीं पर आ जाएगा और हमारा बच्चों डिजायर प्रोडक्ट C बन के तैयार है। देखो phenol बच्चों आपका यहाँ पर ये बन गया, ये बन गया बच्चों phenol, और यहीं पर रिएक्शन समाप्त हो गई बच्चों। तो ये छोटी सी रिएक्शन थी बच्चों इंडस्ट्रियल प्रोसेस, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें एक इंटरमीडिएट बना बच्चों जिसे कहते हैं बेंजाइन, ये पहली बार आपने देखा होगा, ठीक है। अब ऐसे नहीं होता बच्चों, अगर ऐसे आप रिएक्शन लिखोगे, अगर डायरेक्ट आएगा रिएक्शन फिल करने के लिए तो ये प्रोसेस अपनाना पड़ेगा बच्चों। डायरेक्ट यहाँ NaCl निकाल के H2O न जोड़ना बच्चों, क्योंकि ये इंटरमीडिएट ये डायरेक्ट नहीं होता, NaCl से NaCl बनाया हो या चिपका दो, ऐसे नहीं, बीच में फेनॉक्साइड आयन बनाना पड़ेगा बच्चों। ये आपके ncert किताब मिलेगा, लेकिन वहाँ पर बच्चों mechanism नहीं दिया था, mechanism हमसे सीखिए। और इसके बीच में इंटरमीडिएट बना था बेंजाइन। क्वेश्चन, क्वेश्चन आता है बच्चों, phenol के इंडस्ट्रियल प्रोसेस में intermediate compound होता है तो आंसर होगा बच्चों बेंजाइन होगा। इसलिए मैंने आपको बताया, बहुत बार पूछा भी जा चुका है neet और jee की परीक्षाओं बच्चों। वैसे तो अपने यूपी बोर्ड में तो है ही बच्चों, सीबीएसई बोर्ड में है ही है, तो जो बोर्ड एग्जामिनेशन दे रहे हैं उसके तो है ही है, इंडस्ट्रियल प्रोसेस दे देगा किसी एक इंडस्ट्रियल प्रोसेस से आप phenol का फॉर्मेशन करो, तो Dow's process that is best process. Industrial process है बच्चों, ये सस्ता होता है। इंडस्ट्रियल प्रोसेस कौन सा इस्तेमाल करते हैं, पता लगा कि जितने भी रिएक्टेंट लेते हैं वही जो प्रोडक्ट बनता है उससे महंगे पड़ जाएंगे, तो क्या इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल प्रोसेस वो होता है बच्चों जो चीप होता है और सिंपल होता है, सस्ता हो और सामान्य तरीके से बन जाए। तो चलो बच्चों ले लो, तो आज की मुलाकात बच्चों यहीं तक। नेक्स्ट टाइम पर इसको हम और जो क्यूमीन का पढ़ाएंगे बच्चों, मैं आपको बता रहा हूँ क्यूमीन के, क्यूमीन द्वारा phenol कैसे बना जाता है, बहुत पूछता है बच्चों। इंडस्ट्रियल प्रोसेस वाला वो भी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मान लिया बच्चों आपसे पूछा जाए क्लोरो, चलो मैं यहाँ पे क्लोरोबेंजीन से बनाओगे कैसे, तो आप क्लोरोबेंजीन देखो कैसे बनाओ बच्चों, यहीं पे मैं दिखा दे रहा हूँ। अब बेंजीन ले लो बच्चों, इसका क्लोरिनेशन करा दो। ये देखो अगर क्वेश्चन आया क्लोरोबेंजीन से क्लोरोबेंजीन कैसे बनाओगे, तो आपको कुछ नहीं करना है बच्चों, ये बेंजीन है, इसका करा दो क्लोरिनेशन। कैसे कराओगे क्लोरीन, और कोई भी लुईस एसिड आपको रखना पड़ेगा बच्चों, और वो है चाहे आयरन लिखिए, चाहे F E C L three लिखिए, चाहे A L C L three लिखिए, चाहे आप C U C L two लिखिए, कोई भी आप एक ले सकते हैं बच्चों। तो बस इसका हाइड्रोजन हटेगा, ठीक है, और यहाँ पर क्लोरीन आ जाए, क्लोरोबेंजीन बन जाएगा बच्चों। तो कभी-कभी क्वेश्चन आएगा कि बेंजीन से आप phenol कैसे बनाओगे, तो बस पहले तो आप क्लोरोबेंजीन बनाना बच्चों, क्लोरीन से रिएक्शन करा करके, ठीक है, और फिर इसके बाद उसका Dow's process द्वारा एन ए ओ एच से रिएक्शन करा दीजिए, बन जाएगा आपका phenol बच्चों। तो चलिए वीडियो अच्छा लगा बच्चों तो रिस्पांस दिया करो, ठीक है। और ध्यान रहे बच्चों, यहाँ पर मैं आप, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आपको भी कुछ मेहनत जरूर करना चाहिए बच्चों। जब आपका टीचर इतना मेहनत करके पढ़ा रहा है तो आप थोड़ा सा मेहनत करके बच्चों देख लीजिए। आप ही के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। और आप ही नहीं देखेंगे तो कौन देखेगा बताइए, फ़ायदा आपको होने वाला है बच्चों। और जितना पढ़ाते हैं बच्चों, आप अगर ठीक ढंग से करिए तो मैं चैलेंज करता हूं बच्चों, आपको chemistry में बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे और neet और jee की परीक्षाओं बड़े आसानी से बिना chemistry का क्लास किए आप क्वालिफाइड कर सकते हैं। आप पेपर चेक कर लिया करो बच्चों जो मैं पढ़ाता हूँ, क्या उसमें से वो आया है कि नहीं, तब आप उसको लाइक किया करिए बच्चों, ठीक है। तो बस आज की मुलाकात बच्चों यहीं तक। अगर वीडियो अच्छा लगता है बच्चों तो रिस्पांस ज़रूर दिया करो, जैसे मेरा मनोबल थोड़ा सा बढ़ता रहे कि बच्चे हाँ लाइक कर रहे हैं। बस बच्चों आज की मुलाकात यहीं तक। Thank you very much.